नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे और आपके चैनल eJankari में। तो दोस्तों, इस चैनल का बनाने का हमारा मुख्य उद्देश्य ये है कि परिवहन से रिलेटेड जो भी जानकारी हो हम आपको प्रोवाइड कर सके, जैसे कि आपका driving licence, roadtax, fitness challan, ownership transfer, जैसे कि परिवहन से रिलेटेड सारी जानकारी हम इस चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि fancynumberbook kaise kare, यानी कि fancynumberbook kaise kare, जो कि आपका चॉइस नंबर हो, हम लोग चॉइस नंबर अपना कैसे बुक करें। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि फैंसी नंबर का आईडी और पासवर्ड हम लोग कैसे बनाएंगे लो, और उसके बाद ये वाला हम वीडियो आपको बना रहे हैं कि जैसे कि fancy number ID password बन जाने के बाद हम लोग अपना लॉगिन करने के बाद हम सिंपल सा कैसे अपना नंबर बुक कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ पे अपना सर्च करेंगे लो फैंसी नंबर। सबसे पहले हम लोग गूगल में सर्च करेंगे लो फैंसी नंबर, और फैंसी नंबर सर्च करने के बाद इस वाले वेबसाइट पे आप आ जाइएगा। और यहाँ पे आने के बाद अपना सिंपल सा जो भी लॉगिन आईडी और पासवर्ड बनाए होंगे तो यहाँ से हम अपना फिल करके लॉगिन पे क्लिक करेंगे लो। तो जैसे कि हम आप यहाँ पे हम एक नंबर अपना बुक करके आपको दिखा रहे हैं, जैसे कि हम लोग लॉगिन पे क्लिक करेंगे लो, और लॉगिन पे क्लिक करने के बाद जो भी आपका नंबर होगा मोबाइल नंबर, उस पे आपको एक ओटीपी प्राप्त होगा छः अंकों का, और ओटीपी हम लोग यहाँ पे सिंपल सा फिल करेंगे लो। और ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पे हमने अपना ओटीपी फिल कर लिया लो और सबमिट पे क्लिक करेंगे लो। सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम अपना सेकंड वाला ऑप्शन चूज करेंगे लो और सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे लो। और यहाँ से हम अपना सेलेक्ट करने के बाद जैसे कि हम यहाँ पे अपना आरटीओ सेलेक्ट करेंगे लो, किस आरटीओ से अपना नंबर लेना है, यानी कि जो भी आरटीओ कोड होगा अपना यहाँ पे सेलेक्ट करके और अपना व्हीकल का कैटेगरी चूज कर लेना और अब यहाँ पे अपना सीरीज चूज कर लेना है, जो भी आपका सीरीज होगा, जैसे कि जीबी हो गया, पीए हो गया, जो भी आपका सीरीज होगा यहाँ पे अपना चूज कर लेना। और यहाँ पे अपना जो भी फैंसी नंबर है, यानी कि जो नंबर आपको चाहिए यहाँ पे आपका नंबर डाल के आपको चेक करना होगा कि वो अवेलेबल है या नहीं। तो सिंपल सा हम अपना यहाँ पे नंबर डालेंगे लो, जो भी आपको नंबर चाहिए। तो जैसे कि हम यहाँ पे अपना नंबर डालेंगे, जैसे कि हम लोग को नंबर चाहिए सिक्स ट्रिपल फाइव, तो हम लोग यहाँ पे फिल करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे नॉट अवेलेबल, यानी कि नो रिकॉर्ड फाउंड दिखा रहे हैं, यानी कि ये नंबर अवेलेबल नहीं है। तो सिंपल से हम लोग नीचे अपना फिल करके फिर से देख लेते हैं लोग। तो आप सिंपल से यहाँ पे देख सकते हैं this number is not available, यानी कि ये ऑलरेडी बुक हो चुका है। तो सिंपल से हम, हम लोग को अब दूसरा नंबर चूज करना होगा। तो सिंपल हम एक और यहाँ पे नंबर डालेंगे लो, जैसे कि हम लोग थोड़ा सा वेट करने के बाद यहाँ पे अपना एक और नंबर फिल करेंगे लो, जैसे कि वो देखते हैं अवेलेबल है या नहीं है। तो यहाँ पे हम अपना इस नंबर को हटा के हम दूसरा नंबर यहाँ पे फिल करेंगे लो सेवन ट्रिपल फाइव, तो उसको हम लोग चेक कर लेते हैं लो। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला अवेलेबल है आपका सेवन ट्रिपल फाइव।
और इसका आपको शुल्क देना होगा सात हज़ार पाँच सौ रुपया। जैसे कि हम लोग को ये बुक करना है तो हम लोग सिंपल से इस पर बॉक्स वाले को बॉक्स को टिक करेंगे लो और यहाँ पे कंटिन्यू टू रजिस्ट्रेशन यानी कि इसको हम लोग टिक करके नीचे में आपको दिखाई दे रहा है एक ऑप्शन कंटिन्यू टू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे लो। तो सिंपल सा इस पे कंटिन्यू टू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे लो और जिनके नाम से भी आपका इनवॉइस होगा, जैसे कि आप जहाँ से गाड़ी खरीदे होंगे वहाँ से आपको एक इनवॉइस मिला होगा, तो सिंपल सा जो इनवॉइस पे डाटा होगा वही यहाँ पे आपको डाटा फिल करना है। इनवॉइस से मैच होना चाहिए जो यहाँ पे आप डाटा फिल करिएगा। तो सिंपल से आप अपने इनवॉइस से मिला के यहाँ पे अपना डाटा फिल करिएगा और डाटा फिल करने के बाद सिंपल सा नीचे में एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा आई हियर बाई डिक्लेयर का टिक, यहाँ पे अपना बॉक्स टिक कर लेना और सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे जैसे ही क्लिक करेंगे लो यहाँ पे आप सारा डाटा फिल करने के बाद सिंपल सा यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद सबमिट पे क्लिक करने के बाद सिंपल से आपको न्यू पेज पे रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको यहाँ से फिर से अपना कंफर्म कर लेना है, जो भी आपका गाड़ी नंबर हो, अपना नाम और यहाँ पे अपना मेल आईडी, मोबाइल नंबर सारा यहाँ पे चेक कर लेना है। और चेक करने के बाद सिंपल से हम यहाँ पे अपना कैप्चर फिल करके फिर से यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है आई हियर बाई डिक्लेयर का आपको यहाँ पे डिक्लेयर करके सिंपल सा नीचे आना है और नीचे आने के बाद पे पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे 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 क्लिक करिएगा आपको सिंपल से यहाँ रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा पेमेंट गेटवे पे। तो यहाँ से हम अपना कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद सिंपल सा जो भी आपका पेमेंट का प्रक्रिया है यहाँ पे अपना कर लेना है। और पेमेंट का प्रक्रिया ओके करने के बाद सिंपल सा हम लोग को फिर से यहाँ पे अपना ओटीपी फिल करेंगे लो, जो भी आपका पेमेंट का प्रक्रिया हो। जैसे कि हम यहाँ पे अपना S B I net banking use किए हैं और यहाँ पे अपना ओटीपी फिल करेंगे लो। यहाँ पे ओटीपी डालने के बाद कंफर्म पे क्लिक करेंगे लो और कंफर्म पे क्लिक करने के बाद फिर से क्लिक here पे क्लिक करेंगे लो और थोड़ा सा वेट करेंगे लो। जैसा कि यहाँ पे पेमेंट फंस चुका है तो हम लोग सिंपल साइज पे फिर से इस वाले ऑप्शन पे आएंगे लो और फिर से अपना आईडी लॉगिन करेंगे लो और आईडी लॉगिन करने के बाद सिंपल सा सबमिट पे क्लिक करेंगे लो। फिर से सबमिट पे क्लिक करने के बाद हम लोग यहाँ पे आ जाएंगे लो और आने के बाद यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी स्टेटस चेक करेंगे लो, यानी कि यहाँ से आप देख सकते हैं ट्रांजैक्शन आईडी स्टेटस चेक करेंगे लो और यहाँ पे आपको दिखाई देगा जैसे कि ऊपर में दिखाई दे रहा है चेक पेंडिंग ट्रांजैक्शन, उस पर क्लिक करके यहाँ पे हम अपना चूज कर लेंगे लो और चूज करने के बाद कंटिन्यू पे, पेमेंट पे क्लिक करेंगे लो फिर से। और कंटिन्यू पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपका रिसिप्ट जनरेट हो जाएगा। जैसे कि आपका पेमेंट फंसा हुआ था तो आपको ये वाला ऑप्शन आपको जैसे कि आपको हम यहाँ पे बताएं वैसे आपको प्रक्रिया अपनाना पड़ेगा और उसके बाद ऐसे अपना प्रिंट रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं। और डाउनलोड करने के बाद आप आरटीओ ऑफिस में जाइए, सारा पेपर के साथ अपना पेपर सबमिट करिए और सबमिट करने के बाद आपका जो भी आगे का प्रक्रिया हो अपना प्रक्रिया को फॉलो कीजिए। उसके बाद आपको अपना गाड़ी नंबर जैसे कि आप यहाँ पे बुक कर लिए हैं तो आपको ये गाड़ी नंबर अलर्ट कर दिया जाएगा आपके नाम से।